Hello guys, welcome to my channel GURSEHAJ COACHING CLASSES. I hope guys you well. Guys आज की वीडियो में हम आपके डाउट्स क्लियर करेंगे। जितने भी आपने मुझे कमेंट्स पूछे हैं, बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आए हैं पिछली लाइक जो हमने वीडियोस पब्लिश की थी, तो उसके जो आपके कमेंट्स आए हैं उसका आज इस वीडियो में मैं आपको लाइव रिप्लाई दूंगी जो जो आपने कमेंट्स पूछे हैं। अगर आपका भी आपने भी कमेंट किया था और आप जानना चाहते थे कि उसका क्या आंसर होगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना। बाकी अनदर गाइस भी इस वीडियो को देखना ताकि जितने भी डाउट्स रहते हैं बच्चों को वो आपको भी क्लियर हो जाए कि आपने जो ntt का लाइक डिप्लोमा पास आउट किया है या फिर आप कर रहे हो उसके बेस पे आप जॉब कैसे ले सकते हो। अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना। देखिए गाइस, मोस्टली तो ये चीज़ है, जैसे मीनिंग हमने एक लेटेस्ट वीडियो पब्लिश की थी कि फोर थाउजेंड वैकेंसी जो, फोर थाउजेंड प्लस जो वैकेंसीज है अभी आने वाली है हिमाचल में, हरियाणा में जो वैकेंसीज आने वाली है, तो वो जो वैकेंसीज का जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन है वो बीस दिसंबर को आ जाएगा उनकी साइट पे, और वहाँ पे जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है वो भी मेंशन किया जाएगा कि प्लस टू के बाद या फिर ग्रेजुएशन के बाद आपका जो ntt डिप्लोमा है वन ईयर का होना चाहिए, टू ईयर्स का होना चाहिए, किसके अंडर होना चाहिए, वो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो फिर ही हम क्लियर कर पाएंगे कि वहाँ पे जो ntt course मांगा गया है वो कौन सा है। अभी बहुत सारे बच्चों ने मान के चलो एक ही कमेंट्स मुझे बहुत ज़्यादा पूछा है कि मैम इसमें dece course चलेगा। देखिए गाइस, जो dece course है उसको लाइक तो हम ntt ही बोलते हैं क्योंकि वो ntt के इक्वल है। जो आपका ऑफिशियली नोटिफिकेशन आएगा, जो हरियाणा में फोर थाउजेंड प्लस वैकेंसीज आएंगी, उस पर जब भी क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया लिखा जाएगा, वहाँ पे अगर लिखा गया कि आपके पास ntt वन ईयर कोर्स होना चाहिए या फिर इसके इक्वल आपके पास कोई भी प्री प्राइमरी का जो कोर्स है होना चाहिए, डिप्लोमा होना चाहिए टीचर ट्रेनिंग का, तब आप dece को वहाँ पे लगा सकते हो। अगर स्पेसिफिकल मांगा गया कि वहाँ पे आपके सर्टिफिकेट पे ntt ही लिखा होना चाहिए, तो वहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, थोड़ी सी मुश्किल आ सकती है कि वो dece course को एक्सेप्ट करें। इसके अलावा मान के चलो पंजाब वाले कैंडिडेट्स ने पूछा है कि मैम पंजाब में ये वैकेंसीज लाइक जो हम ये पोस्ट आई है कि पंजाब वाले कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, तो ये चीज़ भी नोटिफिकेशन पे डिपेंड करेगी, क्योंकि जब पंजाब में वैकेंसीज आई थी उसमें उन्होंने मांगा गया था कि आपका जो भी आपने मैट्रिक पास किया है, टेंथ क्लास आपने पास की है, उसमें आपका पंजाबी सब्जेक्ट पास किया होना कंपल्सरी है। सेम ही ये जो वैकेंसीज है ये है आपकी हरियाणा वाले स्टूडेंट्स के लिए, और मांगा जा सकता है कोई स्पेसिफिकल सब्जेक्ट कि ये सब्जेक्ट आपने पास किया होना चाहिए और फिर आप ये प्री प्राइमरी वैकेंसी फिल कर सकते हो, तो उसके लिए भी आपको नोटिफिकेशन की वेट करनी होगी। उसके अलावा बहुत सारे बच्चे ये पूछ रहे हैं कि मैम इसमें जैसे उन्होंने एक मीनिंग ये लाइन लिखी थी कि ntt या फिर ECCE Course होना चाहिए। क्या हम जो ECCE Course है ntt के जो अंडर हमने कर रखा है वो हम लगा सकते हैं, उसके बेस पे फिल कर सकते हैं? तो ये चीज़ भी आपको नोटिफिकेशन ही बताएगा, क्योंकि ECC जो कोर्स होता है लाइक dece को भी हम बोल देते हैं, ntt course को भी बोल देते हैं, बट जो nct के अंडर जिसकी ऑनलाइन वेरिफिकेशन होती है वो ECCE Course भी प्रोवाइड करते हैं, स्पेसिफिक नेम वही लिखा जाता है। तो वो चीज़ भी नोटिफिकेशन पे डिपेंड होगा कि नोट आपका जो सर्टिफिकेट है कौन सा वहाँ पे चलने वाला है, वन ईयर का चलेगा, कौन सा चलेगा, टू इयर्स का मांग रहे हैं, किसके अंडर मांग रहे हैं, किस संस्थान के अंडर मांग रहे हैं, वो सब कुछ नोटिफिकेशन पे ही डिपेंड होगा। और एक चीज़ ये थी कि हमने जैसे आ, वीडियो में बताया था आपको कि ये जो वैकेंसीज है मोस्टली वुमेन के लिए है। तो एक कमेंट आया था कि भाई मैम ये इन्फॉर्मेशन रॉन्ग है और ये जो वैकेंसीज है ये दोनों फिल कर सकते हैं, लाइक बॉय और गर्ल्स। बट जो इन्होंने एक नोटिफिकेशन लॉन्च किया था उस नोटिफिकेशन में आप मेरी वीडियो चेक भी कर सकते हो, ये लिखा है कि ये जो वैकेंसीज है ये जस्ट गर्ल्स फिल कर सकती है फिर या फिर गर्ल्स मान के चलो वुमेन लेडीज़ यही फिल कर सकती है। तो मेल का वहाँ पे कोई कुछ नहीं लिखा था। और अगर मान के चलो जो 20 को इसका नोटिफिकेशन आता है उस पर लिखा आता है कि मेल इसको फिल कर सकते हैं, कैंडिडेट मेल कैंडिडेट फिल कर सकते हैं, तब आप फिल कर सकते हो। अदरवाइज उस पर तो यही लिखा था कि ओनली वुमेन ही इसको फिल कर सकती है, चाहे वो गर्ल्स हो चाहे वो लेडीज़ हो, हाउस वाइफ हो, बस उसका क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया कंप्लीट होना चाहिए और इस पोस्ट को वो फिल कर सकते हैं। इसके अलावा मान के चलो बहुत सारे बच्चों की जो इंक्वायरीज थी, कमेंट्स मुझे आ रहे थे dece प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग, जिन बच्चों ने जून में लाइक जून में बच्चों के एग्जाम हो गए थे उससे पहले उन्होंने सबमिट किया था अपना प्रोजेक्ट वर्क। बहुत सारे बच्चों का प्रोजेक्ट्स का रिजल्ट पेंडिंग चल रहा है कि मैम हमने two time three time grievance भी डाल दी है बट उनका कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। तो इसका देखिए गाइस अभी तो जो थर्टी लास्ट थी बट ऑनलाइन तो अभी भी मान के चलो सबमिट हो रहे हैं। मैंने कल भी वीडियो पोस्ट की थी कि ऑनलाइन आप सबमिट कर सकते हो। आप उनको जैसे एक मेल आईडी से ग्रीवेंस डाल रहे हो, आप डिफरेंट डिफरेंट मेल आईडी से उसको ग्रीवेंस डालो। ग्रीवेंस का मीनिंग बहुत सारे बच्चों को ये नहीं पता कि ग्रीवेंस क्या होता है। गाइस ये एक मान के चलो मेल के अकॉर्डिंग ही होता है बट उनका एक प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे हम ग्रीवेंस डालते हैं, अपनी शिकायत डालते हैं ignou को। तो उसका वीडियो मैंने डीपली बना रखा है, आप मेरे चैनल पे जाके वीडियो चेक कर सकते हो, देख सकते हो कि आप ग्रीवेंस आपको कैसे डालनी है। तो आप उनको ग्रीवेंस डालो। बहुत सारे बच्चों को उनका रिप्लाई भी मिल चुका है। लाइक किन बहुत सारे बच्चों का जैसे ऐसा होता है कि आपका जो प्रोजेक्ट है वो अनफेयर मीन्स के अकॉर्डिंग रिजेक्ट हो चुका है और आपको रीसबमिट करना है। और एक कंफ्यूजिंग ये थी कि मैम डीडी ड्राफ्ट हमें लगाना है। तो गाइस देखिए जिन बच्चों का रीसबमिट प्रोजेक्ट है उन बच्चों को मोस्टली मेल पे ये लिखा मिला है कि आपका जो प्रोजेक्ट है फेल हो चुकी हो या फिर आपका प्रोजेक्ट रीसबमिट है और आपको वन थाउजेंड के डीडी ड्राफ्ट के साथ आपका जो प्रोजेक्ट है इस एड्रेस पे आपको भेजना है और लास्ट डेट आपकी ये है। ये आपको मोस्टली सभी बच्चों को क्या है मेल रिसीव हुई है, तो आपने डीडी ड्राफ्ट लगवाना है। हाँ, जिन बच्चों को जस्ट ये रिसीव हुआ है कि आपका प्रोजेक्ट अनफेयर मीन के अकॉर्डिंग रिजेक्ट हो चुका है और आप अपना प्रोजेक्ट सबमिट करो, वो विदाउट डी ड्राफ्ट भी सबमिट कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूज थी इसमें भी कौन लगाए कौन नहीं लगाए, बस आपका मेल पे डिपेंड करता है। अगर आपको मेल रिसीव हुआ है तो आप प्लीज़ ज़रूर लगाइए, विदाउट अगर मेल रिसीव नहीं हुआ जो फिर कोई ऑफिशियली नोटिफिकेशन नहीं मिला तो आप स्किप कर सकते हो। उसके अलावा मान के चलो प्रोजेक्ट्स के रिगार्डिंग बहुत सारे बच्चों की डाउट्स थे, बहुत सारे बच्चों की इंक्वायरीज आ रही थी कि मैम हम अपना रिजल्ट कैसे लेके आएँ। गाइज आपको खुद अपडेट रहना पड़ेगा। अगर आपने अपना फर्स्ट टाइम प्रोजेक्ट सबमिट किया है, अभी तक आपको उसका कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला, आप उनको टू टाइम थ्री टाइम आप ग्रीवेंस डालते जाओ, डिफरेंट डिफरेंट मेल आईडी से डालते जाओ ताकि आपको रिस्पॉन्स मिले। अगर आपको रिस्पॉन्स मिलेगा तभी आप नेक्स्ट जो स्टेप है वो कर पाओगे। अगर रीसबमिट को बोला है तो फिर रीसबमिट करना पड़ेगा, क्योंकि प्रोजेक्ट का जब तक आपका रिजल्ट नहीं आएगा तब तक आपका डीएमसी भी नहीं आएगा। अगर डीएम रिजल्ट आएगा फिर आपका डीएमसी आएगा और उसके बाद ही फिर आप डिग्री अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद इस बहुत सारे बच्चों की ये इंक्वायरीज थी कि मैम ntt और जो ये dece course है सेम है। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि dece course को हम ntt course ही बोल सकते हैं, ये वन ईयर का डिप्लोमा है। हाँ, इसको हम वहाँ उस गवर्नमेंट जॉब में मान के चलो लगा सकते हैं, इसका डीएमसी या यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ये लिखा आता है जो भी वैकेंसी निकलती है, जो भी पोस्ट निकलती है कि आपके पास ntt के जैसा ही या ntt के इक्वल कोई भी वन ईयर का डिप्लोमा हो तो आप इस पोस्ट को फिल कर सकते हो। बाकी बहुत सारी पोस्ट्स में ये लिखा आता है कि आपके पास स्पेसिफिकल ntt ही होना चाहिए, वो डिपेंड करता है किस संस्था के अंडर होना चाहिए, आपका जो सर्टिफिकेट है कहाँ से अप्रूव्ड होना चाहिए, तो वो डिटेल्स जो चीज़ है वो लाइंस है वो मैटर करती है नोटिफिकेशन की। तो बहुत सारे बच्चे अपने अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग बोलते हैं कि मैम ये मीनिंग हमारा ओके हो जाएगा, लाइक जो जो इंस्टीट्यूट से उन्होंने प्रोवाइड कर रखा है या फिर बनवा रखा है कि मैम हमारा चल जाएगा, तो वन बाय वन मैं किसी को मीनिंग प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड कर सकती। बस ये चीज़ है कि सभी इंस्टीट्यूट से जहाँ से भी आपने लिया है उसका आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, आपका नोटिफिकेशन आएगा फिर हम आपको प्रॉपर बता देंगे उस पर कौन सा आपका चलेगा। वीडियो के अकॉर्डिंग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना उस वीडियो के लिए, क्योंकि जल्दी उसका नोटिफिकेशन आने वाला है। आगे बात करते हैं और कमेंट्स जो मेन कॉमन हमें आ रहा था।
एडमिशन्स के रिगार्डिंग कि मैम dece course की एडमिशन अब कब स्टार्ट होगी। लाइक like, अभी 15 दिसंबर में पोर्टल ओपन हो जाएगा और 15 दिसंबर के बाद 24 वाले स्टूडेंट्स की एडमिशन स्टार्ट हो जाएगी। आपकी जो एडमिशन है अभी अगर आप दिसंबर में भी करवाओगे तो जनवरी के सेशन में जाएगी और आपकी जो एग्ज़ाम रहेंगे वो दिसंबर 24 में होंगे जब आपका पूरा वन ईयर कंप्लीट होगा। और जिन बच्चों ने जून में एडमिशन लिया है उन बच्चों के एग्ज़ाम जून मंथ्स में होंगे। लाइक जिन्होंने 23 में लिया है अभी उनके 24 जून में एग्ज़ाम हो जाएंगे। उनकी जो असाइनमेंट्स है वो इकतीस मार्च तक जाएगी, अप्रैल में प्रोजेक्ट वर्क चला जाएगा, उसके बाद एग्जामिनेशन फॉर्म की फीस चली जाएगी, जून में आपके एग्ज़ाम हो जाएंगे। उसके बाद हम बात करते हैं प्रोजेक्ट चेक करवाने की काफ़ी इंक्वायरीज आ रही थी। वैसे मैंने उनको मोस्टली रिप्लाई तो किया हुआ है कि मैम प्रोजेक्ट चेक भी करवाना होता है। जो आपका गाइड होता है, जिस स्कूल में जाकर आप प्रोजेक्ट बनवाते हो उस स्कूल में जो टीचर होता है, जो गाइड होता है, वो आपका प्रोजेक्ट चेक करता है और प्रॉपर आपको वन वन एक्टिविटी के अकॉर्डिंग मार्क्स ऑब्टेन देता है, मार्क्स आपको देता है। उसमें क्या होता है, जब हम इन एक्स्ट्रा फॉर्म्स भरते हैं और प्रॉपर आपकी मार्क्स डिटेल फिल होती है तो उसका हम थर्टी परसेंट निकालते हैं। थर्टी परसेंट मार्क्स हमारा गाइड देता है, सेवेंटी परसेंट मार्क्स जो है ignou का गाइड देता है। अभी उसके बाद प्रोजेक्ट्स के रिगार्डिंग और बहुत सारी इंक्वायरीज है, बाद से वीडियो बहुत ज़्यादा मीनिंग लॉन्ग बन चुकी है और जो न्यू न्यू आपके कमेंट्स है वो हम अनदर वीडियो में डिस्कस करेंगे, आपको बताएंगे भी भी आप कैसे इसका सोल्यूशन कर सकते हो। तो देखिएगा इसमें ये चीज़ है कि जो dece डिप्लोमा है अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है, अब बहुत सारे बच्चों ने कर लिया है, बहुत सारे बच्चे इसको ज्वाइन कर रहे हैं, इसका बेनिफिट रहेगा। मीनिंग बहुत सारे बच्चों के मन में ये डाउट है कि मैम मैंने तो कर रखा है बट वहाँ पे स्पेसिफिकल पोस्ट में ntt मांगा जाता है, तो क्या इसका कोई लाइक ये वेस्ट हो जाएगा, इसका मुझे क्या बेनिफिट मिलेगा। फर्स्टली तो ये चीज़ है, एजुकेशन का कोई भी जो आप डिप्लोमा करते हो उसका बेनिफिट ही होता है, लॉस कोई नहीं होता, क्योंकि आपके ऊपर मीनिंग डिपेंड करता है कि आप उसको किस अकॉर्डिंग यूज़ करते हो। जो dece डिप्लोमा है आपका, अगर आप प्री प्राइमरी टीचर बनना चाहते हो तो बहुत ही हेल्पफुल करेगा। पहली बात तो ये है कि एज अ डिप्लोमा आप शो कर सकते हो, क्योंकि मेन जो आपकी क्वालिफिकेशन रहेगी, मान के चलो प्लस टू कर रखा है आपने, ग्रेजुएशन कर रखा है आपने, बी एड या फिर एम ए कर रखा है, या फिर इसके बिना आपने जस्ट प्लस टू और बी ए कर रखा है और अनदर क्वालिफिकेशन में आप मेंशन कर सकते हो कि आपके पास dece course है वन ईयर का। इफ़ अगर मान के चलो वहाँ पे आपको दिक्कत आती है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो एज अ एक्सपीरियंस, क्योंकि dece डिप्लोमा में वन ईयर की ट्रेनिंग लगती है, बच्चों को आप पढ़ाते हो तो एज अ आपका एक्सपीरियंस भी काउंट होता है जो dece डिप्लोमा है। जो भी टीचर मान के चलो प्राइवेट पोस्ट पे है या प्राइवेट पोस्ट कर, प्राइवेट जॉब करना चाहते हैं, गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं, गवर्नमेंट का तो अलग अलग मान के चलो स्टेप बाय स्टेप अगर आप कंप्लीट करते हो फिर जाके आपको पोस्ट मिलती है। बट प्राइवेट स्कूल में तो आपको इस कोर्स के बेस पे जब आप इसको डीएमसी दिखाते हो तो उसी टाइम आपका सिलेक्शन हो जाता है, तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट है।
तो ये चीज़ प्लीज़ अंडरस्टैंड कर लेना, ये मत सोचना कि मैंने DEC करी है इसका तो कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मुझे पूछते हैं कि मैम मैंने कर रखा है या हमने अपनी सिस्टर को करवा दिया या मैंने अपनी वाइफ को करवा दिया, बट इसका कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा। तो ये चीज़ ना आपको अभी आने वाले टाइम में पता चलेगी, क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड आने वाली है। तो इस कोर्स को संभाल के रखो और अपनी प्रिपरेशन करते रहो, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब जब भी आएगी उसका एग्ज़ाम होगा। अभी जो हरियाणा में आने वाली है उसका भी स्पेसिफिकली एक एग्ज़ाम होगा। एग्ज़ाम अगर क्रैक करते हो फिर जाके आपकी इंटरव्यू होगी और उसके बाद आपका जॉब सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये चीज़ें स्टेप बाय स्टेप फॉलो होगी। बाकी अगर और कोई आपके डाउट्स रहते हैं तो कमेंट कर सकते हो, आपके कमेंट्स में वीडियो बना देंगे। वीडियो अच्छी लगी, आपके डाउट्स क्लियर हुए तो एक लाइक करके जाना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Bye bye.